I've been zoning, I've been zoning.
हे हेलो गाइस, तो कैसे हो सब लोग। तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग clash squad four v four custom का top five best tips and tricks देने वाले हैं, जिसके मदद से आप maximum four versus four custom room easily जीत पाओगे। सो गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड हेल्पफुल वीडियो होने वाला है। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर देना। हम लोग ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियोस लाते रहते हैं। एंड गाइस इस वीडियो का लाइक एम रख रहे हैं थर्टी एट के लाइक, उम्मीद आप लोग अड़तीस हज़ार लाइक एम कंप्लीट कर दोगे। एंड पिछले कुछ दिनों से चैनल बहुत ज़्यादा डाउन चल रहा है, तो प्लीज़ अपने एक दोस्त के साथ शेयर करके अपने चैनल को पहले जैसा एक्टिव करवाओ। मैं रेगुलर टिप्स एंड ट्रिक्स डालने का कोशिश करूंगा। एंड सबसे पहले मैं बता देता हूं, आप लोगों के पास एक अच्छा टीम होना ज़रूरी है। अच्छा टीम कैसे बनता है मैं बता देता हूं। जो आप लोगों के साथ मैक्सिमम टाइम खेलता है उन लोगों को लेके एक टीम बना लो, चार बंदे का, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, सो अभी बढ़ते हैं हमारा फर्स्ट टिप्स की ओर। सो हमारा जो फर्स्ट टिप्स है वो है गाइस कस्टम रूम के अंदर। सो फर्स्ट राउंड जो होता है ना गाइस clash squad कस्टम का, तो आपको क्या करना है, आप में से एक बंदे को जी एटीन उठाना है, तीन ग्लूवल उठाना है गाइस, ठीक है। एंड बाकी जो तीन बंदे रहेंगे उनको बोलना है एम पी फाइव या फिर थॉमसन उठाए गाइस, ओके। इससे क्या होगा, एम पी फाइव और थॉमसन आप लोगों को पता है क्लोज रेंज के अंदर कितना मस्त चलता है। तो अगर वो तीन बंदे आपका एम पी फाइव या फिर थॉमसन उठाएगा तो सामने वाले को ईजिली पेल दोगे आप लोग गाइस, ओके। एंड एक बंदे को जी एटीन उठाना है, जो बंदा थोड़ा सा कमजोर है उसको जी एटीन उठाना है। जो जी एटीन उठाएगा उसको हमेशा पीछे रहना है, क्योंकि जी एटीन से वो कुछ भी नहीं कर पाएगा, उसके पास ग्लूवल भी नहीं होगा। वो जो तीन ग्लूवल उठाया था उस तीन ग्लूवल को तीन बंदे को दे देना है जिसके पास एम पी फाइव वगैरह है। वो लोग आराम से एक एक करके किल करके फिनिश कर देंगे। जैसे ही एक बंदे को मारेगा उसका गन उठा लेना है जी एटीन वाले बंदे को गाइस, ओके। इससे आप इजीली फर्स्ट राउंड जीत जाओगे। एंड फर्स्ट राउंड जीतने से कितना ज़्यादा एडवांटेज मिलता है आप लोगों को पता है गाइस, ओके। तो फर्स्ट राउंड आपको इस तरह से निकालना है, तीन ग्लूवल एंड जी एटीन के साथ, ठीक है। सो हमारा जो सेकंड टिप्स है वो है गाइस फैक्ट्री वाला टिप्स। फैक्ट्री के अंदर जीतना कितना ज़्यादा टफ है आप लोगों को तो पता है, कोई ऊपर से मारता है, कोई किधर से भी मारता है। तो आप लोगों को करना क्या है, जैसे ही आप लोगों को पता चले कि बंदे जो है ऊपर चले गए हैं तो आपको ये जो येलो टावर है इधर आना है एंड सीधा ऊपर जाना है गाइस, ओके। किस तरह से जाना है मैं देख लूँ, यहाँ पे मैं जैसे जा रहा हूँ इसी तरह से जो है आप भी जा सकते हो। एंड अनलिमिटेड ग्लूअल में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा जाने के लिए। देखो यहाँ पे आराम से उठना है इधर, ठीक है। एंड तब तक जो आपका तीन बंदे होंगे उन तीन बंदे को डाउन नहीं होना है, उन तीन बंदे को आपको कवर देना है गाइस, ठीक है। जैसे देखो मेरा टीममेट यहाँ पे डाउन हो रहा है, बट कोई बात नहीं, मैं एक बार ऊपर चला जाऊंगा तो मैं इन लोगों को आराम से मार सकता हूँ गाइस, ओके। तो देखो वहाँ पे एक ग्लूअल लगाना है, उसके बाद यहाँ पे चढ़ना है गाइस, ठीक है। एक ग्लूअल लगा के आराम से आप जो है इधर चढ़ सकते हो, ओके। उसके बाद मतलब इधर भी तीन ग्लूअल लगाना है गाइस, एक और ग्लूअल इधर नीचे लगाना है। उसके बाद आप जो है सीधा फैक्ट्री के ऊपर, एंड जो भी फैक्ट्री के ऊपर बैठा होगा उसको आराम से हेडशॉट देने के बाद आप अपने टीममेट को बोलो कि एक बंदा डाउन है, जल्दी जल्दी रश करो, ठीक है। तो आपको नीचे नहीं उतरना, आपका टीममेट जब तक ऊपर नहीं आता तब तक आपको कवर देना है उन लोगों को, वरना वो लोग मर जाएंगे गाइस, ओके।
एंड एक बार अगर आप इसके ऊपर आ जाते हो ना तो आपको बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता है। जैसे देखो यहाँ पे तीन बंदे छुप के बैठे हैं गाइस, तो अभी मैं इधर से आराम से मतलब इसको ऑन करके तीन बंदे को ले लिया गाइस। मतलब कितना ज़्यादा एडवांटेज है हाइट का आप लोग समझ ही सकते हो गाइस। ओके, तो अगर कोई ऊपर उठता है गाइस फैक्ट्री वाले राउंड पे तो आपको बाहर से सीधा ऊपर चला जाना है, बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। सो ये बढ़ते हमारा थर्ड टिप्स की ओर। समझ जाओ थर्ड टिप्स होने वाला है वो है गाइस एक बंदे को फ्लैंक करना है, मतलब एक बंदे को एकदम रोटेशन मार के एकदम जोन के साइड से घूम के जाना है गाइस। ओके, एंड बाकी जो तीन बंदे होंगे एकदम मिडिल पे जाएगा एंड एक बंदा सीधा घूम के एकदम साइड से रोटेशन मार के एकदम पीछे से जाएगा गाइस। क्या होगा गाइस, ओपोनेंट को मारने में बहुत आसानी मिलेगा, मतलब ओपोनेंट को समझ में नहीं आएगा कौन किधर से मार रहा है। एंड जो फ्लैंकर होगा मतलब जो घूम के जाएगा उसको डाउन नहीं होना है। जैसे देखो इस बंदे को मैंने डाउन किया, मतलब कितना आसानी से स्क्वाड मतलब आसानी से मर गया गाइस। ओके, एंड इन बंदे को मतलब पता तक नहीं चल रहा था कि किधर से मार रहा है बंदा, मतलब चारों तरफ से पड़ेगा एकदम घेर के, मतलब तो उन लोगों को तो समझ में नहीं आएगा ना मतलब कौन किधर से मार रहा है। तो मैं एकदम कोने से घूम के आया एंड मेरा जो तीन बंदे थे वो एकदम सीधा सीधा गया था, तो इस बंदे को पता नहीं लग रहा था कि कौन किधर से मार रहा है एंड आसानी से जो है देख सकते हो मर गया। यहाँ पे अपने चार राउंड हो चुके हैं मतलब चार जीरो हो गया गाइस, ठीक है। इसको जरूर यूज करना एंड अपने स्क्वाड में एक फ्लैंकर जरूर होना चाहिए जो घूम के जाएगा। सो ये बढ़ता हमारा फोर्थ टिप्स की ओर। समझ जो चार नंबर टिप्स होने वाला है वो है गाइस ए डब्ल्यू एम। तो देखो गाइस ए डब्ल्यू एम के साथ भी सेम सीन है, ए डब्ल्यू एम वाले को एकदम पीछे रहना है, मतलब वो अपना एंगल लेगा एंड आपका जो तीन बंदे होंगे एकदम क्लोज में जाएगा, तीनों को गाइस साथ में रहना है, वरना अगर एक डाउन हो जाता है तो बहुत ज्यादा डिसएडवांटेज हो जाता है, मतलब मैन टू मैन पावर नहीं रहता गाइस।
एंड उन
ओके, तो फोर we four में guys man to man power बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक एक करके फिनिश कर देगा गाइस वो ए डब्ल्यू एम वाला, मतलब कवर दे दे के उसका जो मेडिकेट होगा ओपोनेंट का उसका खा लेगा तो भाई ओपोनेंट वाला कुछ भी नहीं कर पाएगा गाइस। ओके, बस ए डब्ल्यू एम वाले को डाउन नहीं होना, टीम का ए डब्ल्यू एम वाला प्लेयर है उसको एकदम संभाल के रहना है, कहीं से भी अगर वो डाउन हो जाता है ना तो बहुत बड़ा एडवांटेज मिल जाएगा ओपोनेंट को।
जो आपके
ओके, तो उसको कभी भी डाउन नहीं होने देना एंड आपका जो तीन बंदे होगा एकदम क्लोज में जाके फाइट करेगा, मतलब एकदम घर के अंदर ऐसे नहीं गाइस खुले में फाइट करेगा, मतलब वो जो बंदे होंगे ओपोनेंट उनको खुले में लाना है तभी तो वो ए डब्ल्यू एम से बैकअप दे पाएगा, समझ रहे हो गाइस। एंड हमेशा माइक ऑन करके ही खेलना है, क्योंकि माइक ऑन करके खेलोगे तो आप जो है आसानी से मतलब किधर डाउन हो रहा है किधर डैमेज पड़ रहा है सब कुछ बता पाओगे एंड आसानी से रश करा सकते हो अपने स्क्वाड को गाइस। ओके, सो ये बढ़ता हमारा फिफ्थ टिप्स की होता हूँ। जो पांच नंबर टिप्स है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टिप्स है। देखो काफी टाइम पे काफी खतरनाक खतरनाक स्क्वाड आता है, मतलब बहुत तगड़ा तगड़ा स्क्वाड आता है, तो उस टाइम पे आपको करना क्या है, आपको एकदम लास्ट जोन तक सर्वाइव करना है, मतलब एकदम लास्ट जोन तक होल्ड करके बैठ जाना है। इससे क्या होगा, जो सामने वाले बंदे होंगे गाइस वो इरिटेट होकर रश करेंगे एक एक करके। जैसे देखो ये बंदा एक एक करके रश कर रहे हैं गाइस। ओके, तो ये देखो इसका बंदा मैंने ले लिया गाइस। तो इसी तरह से जो सामने वाले बंदे होंगे अगर रश वाले होंगे या फिर थोड़ा सा मतलब अच्छा खेलता होगा तो वो लोग ऑटोमेटिक रश करेंगे, क्योंकि गाइस उन लोगों को मतलब सब्र नहीं रहता, ठीक है। तो इसी तरह से जो है वो लोग ऑटोमेटिक रश कर देंगे। आपको करना कुछ भी नहीं है, आपको बस होल्ड करके बैठ जाना गाइस, मतलब लास्ट जोन तक होल्ड करना है। जैसे ये बंदा देखो एकदम मतलब ऊपर मार रहा है, मेरे को देखा ही नहीं इसने, मैंने इसको आराम से टपका दिया गाइस। ओके एंड यहाँ पे राउंड देख सकते हो गाइस, मतलब अच्छे बंदे ही थे बट हम लोग गाइस मतलब काफ़ी सही से जीत गए गाइस, ठीक है। तो इसी तरह से जो है ये सब कोऑर्डिनेशन अगर आप यूज़ करते हो अपने स्क्वाड के साथ तो आप आसानी से जो है जीत सकते हो। बट आपका जो टीममेट होगा उसको खेलना आना चाहिए। एंड देखो काफ़ी टाइम पे मतलब हार भी जाता हूँ बट बहुत कम हारता हूँ गाइस, ठीक है। मतलब मैक्सिमम गेम तो जीत के ही आता हूँ गाइस। मतलब बहुत अच्छा कोऑर्डिनेशन अगर बन जाता है आपका स्क्वाड मेट के साथ तो आप हमेशा हर एक गेम ही जीत जाओगे गाइस। मतलब एंड आप लोगों को तो पता है clash squad का कितना ज़्यादा टूर्नामेंट होता है। एंड गाइस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप्स ये है, आप लोगों को clash squad के अंदर शॉर्ट गन यूज़ करना है, एम पी फोर्टी यूज़ नहीं करना है। एम पी फोर्टी शॉर्ट गन के सामने कुछ भी नहीं है। अगर शॉर्ट गन का दो शॉट भी चिपक गया ना तो बस दस परसेंट का एच पी रह जाएगा। तो आप लोग शॉर्ट गन चलाओ एंड प्रैक्टिस करो, उसके बाद अपने स्क्वाड के साथ कोऑर्डिनेशन बना के जा सकते हो आप फोर we four के लिए गाइस। ओके सो मिलते हैं गाइस अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय गाइस।